नमस्कार, मेरा नाम है निखिल और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल The Full Volume. आज अगर हम बात करें बिहार की तो शिक्षा के जगत में कहीं ना कहीं थोड़ा सा पीछे दिखाई देता है, लेकिन अब हम थोड़ा पीछे जाकर देखें इतिहास में तो बिहार शिक्षा के क्षेत्र में देश ही नहीं बल्कि पूरे विश्व में ज्ञान का एक केंद्र हुआ करता था। जी हाँ, वही बिहार। उस बिहार में अलग-अलग विश्वविद्यालय थे। नालंदा विश्वविद्यालय, विक्रमशिला विश्वविद्यालय, तेल्हाड़ा विश्वविद्यालय और भी कई अनेक विश्वविद्यालय थे जहां अनेक अनेक देशों और विदेशों के छात्र पढ़ने आया करते थे। अब हुआ क्या कि कुछ आक्रमणकारियों के द्वारा उस पर आक्रमण करके उसे धूमिल कर दिया गया। अब धूमिल हुई छवि को वापस से लाने के लिए यहाँ पर एक विश्वविद्यालय का स्थापना हुआ था। सन उन्नीस सौ इक्यावन में इसकी स्थापना हुई थी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के द्वारा। ये विश्वविद्यालय उस धूमिल छवि को फिर से पुनर्जागृत करने का काम कर रहा है। इस विश्वविद्यालय का नाम है Nava Nalanda Mahavihara. इस विश्वविद्यालय अपने वही नालंदा की पुरानी गौरव जो संस्कृति थी उसको वापस से फिर से लाने का काम कर रहा है। तो आज हम आपको दिखाएंगे इस विश्वविद्यालय के परिसर को, इस महाविहार के परिसर को। हम यहाँ के लोगों से बात करेंगे, यहाँ के सर से बात करेंगे, यहाँ के पुस्तकालय, यहाँ में जो भी जो चीज़ हैं वो हम आपको दिखाएंगे, हम आपको पहुँचाएंगे। बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए The Full Volume. इसी सिलसिले में हमारे साथ मौजूद हैं के के पांडे सर, जो कि यहाँ के लाइब्रेरियन हैं। हम इनसे जानेंगे कि क्या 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 कुछ लाइब्रेरी में मौजूद है और किस तरीके के जो पुस्तक हैं वो हमारे पास है। तो सर हमें पूरा लाइब्रेरी बताएंगे, दिखाएंगे। आइए बात करते हैं सर।
बहुत बहुत धन्यवाद। जैसा कि आप लोग पता है, Nava Nalanda Mahavihara जो है वो हमारे एंशिएंट नालंदा महाविहार का सक्सेसर है। हाँ, जब एंशिएंट महाविहार बख्तियार खिलजी के द्वारा नेस्तनाबूद कर दिया गया, उसके बाद इस पुनः इसको स्थापित करने के उद्देश्य से भारत सरकार के सहयोग से 1951 में Nava Nalanda Mahavihara की स्थापना की गई 1951 में।
स्थापना की।
और नाइन उसी समय से लाइब्रेरी हमारे साथ, तो आज जो लाइब्रेरी का प्रेजेंट स्वरूप आप देख रहे हैं वो हमारे फाउंडर डायरेक्टर भिक्षु जगदीश कश्यप नौना उनकी परिकल्पना है। उस न, उनके नेतृत्व में ये महाविहार आगे बढ़ा। जैसा कि कहा जाता है कि वो जब यहाँ के डायरेक्टर थे तो वो अपनी सैलरी भी जो है वो इस महाविहार के डेवलपमेंट में लगा दिया करते थे। तो ऐसे बड़े लोगों के सहयोग से, उनके निर्देशन में यह महाविहार आगे बढ़ा है, उत्तरोत्तर प्रगति करता रहा है और तभी इसको हम पुराने ना, नालंदा महाविहार का सक्सेसर उत्तराधिकारी कहते हैं। तो 1951 में इसकी स्थापना हुई। उसके बाद 1957 के कुछ तस्वीर को दिखाते हुए मैं और अपनी बातों को आगे बढ़ाना चाहूँगा कि 50 ये हमारे फाउंडर डायरेक्टर भिक्षु जगदीश कश्यप हैं और 1957 में ह्वेनसांग मेमोरियल परिसर में ह्वेनसांग के स्मृति में जो है ह्वेनसांग के रेलिक्स को यहाँ लाया गया और चाइनीज़ प्रीमियर चाउ एन लाई के रिप्रेजेंटेटिव के रूप में वर्तमान दलाई लामा जो हैं वो ह्वेनसांग के रेलिक्स को लेकर आए और इंडियन प्रीमियर हमारे प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू को दिया, डोनेट किया और वो वो जो उनका अस्थि कल अवशेष है वो सुरक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से अभी वहाँ Patna म्यूजियम में रखा हुआ है। यहाँ जब व्यवस्था हो जाएगी, पूरा सुरक्षित व्यवस्था हो जाएगी, हमारे वर्तमान जो वाइस चांसलर हैं प्रोफेसर वैद्यनाथ लाभ जी, उन्होंने बताया है कि ऐसी व्यवस्था की जा रही है, आगे बात बढ़ रही है कि यहाँ एक स्तूप बनाया जाए ह्वेनसांग परिसर में और भिक्षु ह्वेनसांग मास्टर ह्वेनसांग के अवशेष को, अस्थि अवशेष को वहाँ स्थापित किया जाए ताकि यहाँ और भी टूरिस्ट डेवलपमेंट हो नालंदा की धरती पे। तो उस समय का है ये फोटोग्राफ, जैसा कि आपने देख लिया, चाउ एन लाई के साथ ग्रुप फोटोग्राफ्स है और उसी अवसर पे हमारे जवाहरलाल नेहरू जी और दलाई लामा जी संबोधित कर रहे हैं नालंदा के लोगों को। अभी वर्तमान में हम Nava Nalanda Mahavihara में नौ विभागों के द्वारा सर्टिफिकेट कोर्स से लेकर पोस्ट ग्रेजुएट लेवल तक की, पोस्ट ग्रेजुएट लेवल और फिर पीएचडी लेवल तक की, रिसर्च लेवल तक की पढ़ाई, अध्ययन अध्यापन की व्यवस्था है। नौ सब्जेक्ट्स में बुद्धिज़्म, बुद्धिस्ट स्टडीज़, पाली और पाली के अलावा और बुद्धिस्ट लैंग्वेजेस जो हैं, हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत, तिब्बतन, चाइनीज़, इन सब भाषाओं में की पढ़ाई यहाँ होती है एमए लेवल से। और अभी हमारे पास लाइब्रेरी में लगभग साठ हज़ार कलेक्शन है और इंडोलॉजी के पॉइंट ऑफ व्यू से यह लाइब्रेरी एक बहुत ही रिच और रिसर्च ओरिएंटेड लाइब्रेरी है। ऐसी लाइब्रेरी मैंने कम से कम बिहार में देखने को नहीं देखने को नहीं मिलेगी।
बिहार प्रांत में तो नहीं।
तो काफ़ी रिच लाइब्रेरी है, काफ़ी रेयर बुक्स हैं, कुछ रेयर मैन्युस्क्रिप्ट्स हैं, उसको भी हम अभी आपको दिखाएंगे और अपने लाइब्रेरी के रिचनेस को एक्सप्लेन करेंगे। हाँ, फिर मैं आऊँगा यहाँ के एकेडमिक एटमॉस्फेयर में। तो जो भिक्षु जगदीश कश्यप जी थे, उन्होंने जब यहाँ का फाउंडर डायरेक्टर से डायरेक्टर बने और इमीडिएट बाद 51 के बाद 54 में उन्होंने एक प्रोजेक्ट शुरू किया, त्रिपिटक, बुद्धिस्ट त्रिपिटक जो है, बौद्ध वचन को जो संग्रहित किया गया वो सब प्रकाशन उसका सर्वप्रथम श्रीलंका में हुआ और श्रीलंका से उसका अंग्रेजी वर्सन तैयार किया गया पाली टेक्स्ट सोसाइटी के द्वारा, ओरिजिनल टेक्स्ट को। हिंदी में कोई टेक्स्ट नहीं था, तो हिंदी में बौद्ध वचन को सुरक्षित लोगों तक, जनमानस तक पहुंचाने के लिए एक प्रोजेक्ट लिया गया कि पूरे त्रिपिटक का देवनागरी भाषा में उसका लिप्यांतर किया जाए, और वो हमारे पास आया। सब मतलब वर्ल्ड की पहली देवनागरी एडिशन त्रिपिटक की हमारे पास अवेलेबल है और बहुत ही ऑथेंटिक और एडिशन है। इसके बाद देवनागरी एडिशन ये 41 वॉल्यूम में है, इसका रिसेंटली हम लोगों ने जो है रिप्रिंट भी कराया है। तो अभी देवनागरी के मैंने जैसे रोमन में पाली टेक्स्ट सोसाइटी का एडिशन सबसे ऑथेंटिक माना जा सक माना जाता है, उसी तरह देवनागरी में हिंदी में सबसे ऑथेंटिक एडिशन Nava Nalanda Mahavihara का यह त्रिपिटक है।
देवनागरी।
कुछ इसके कमेंट्री भी प्रकाशित हुए हैं लेकिन सारे नहीं हुए हैं। उसका अभी हम लोग एक बहुत अच्छा प्रोजेक्ट चल रहा है, इसको समझने के लिए, पढ़ने के लिए पाली हिंदी डिक्शनरी भी है, वो भी दूसरा इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट जो अभी करंट चल रहा है। हमारे फॉर्मर, यहीं के फॉर्मर डायरेक्टर हैं उमाशंकर व्यास जी, वो अभी इसके चीफ एडिटर हैं और उनके नेतृत्व में नेतृत्व में वो उसका कंपाइलेशन किया जा रहा है हमारे प्रेजेंट वाइस चांसलर के दिशा निर्देश के अनुसार। और रिसेंट दूसरा सबसे वो सबसे ओल्डेस्ट एडिशन हो गया देवनागरी एडिशन त्रिपिटक का, और सबसे रिसेंट एडिशन आप इधर देखेंगे ये भी उतना ही ऑथेंटिक अब हो गया है।
अच्छा, ये सबसे ओल्डेस्ट है और ये, ये सबसे रिसेंट है,
हाँ, और ये सबसे सबसे रिसेंट है विपसना रिसर्च इंस्टीट्यूट के द्वारा देवनागरी एडिशन। मुख्य उद्देश्य वही है कि भारत के लोगों को, हिंदी समझने वालों को बुद्ध वचन से परिचित कराया जाए ताकि वो बुद्ध वचन को पढ़ें, उसका आनंद उठाएं। इसके प्राइवेट एडिशन भी, उसके बाद प्राइवेट एडिशन में यहाँ वहाँ का है किसके द्वारा, बौद्ध भारती के द्वारा स्वामी द्वारिका दास शास्त्री का जो एडिटेड वर्क है ये भी इम्पोर्टेंट माना जाता है, लेकिन प्राइवेट एजेंसी के द्वारा है। गवर्नमेंट का ऑथेंटिक एडिशन जो है वो हम लोग का Nava Nalanda Mahavihara का संस्कृत वो है, माने ये लोग भी बना है, इसी पे बेस्ड होके है, आधारित है।
वो मुख्य रूप से ये है, इस पर आधारित है,
इवन विपसना रिसर्च इंस्टीट्यूट का जो एडिशन है वो भी जो है इस पे उनका लिए हैं।
इन पर आधारित है।
मैं मेन एक्चुअली हमारा जो एडिशन मूल है वो हम लोगों ने किया छत्तीस संगायन वर्मा एडिशन के बेस पे कंपाइल किया।
मूल चीज ये है हमारा
वो बर्मीज एडिशन में था, इंग्लिश एडिशन में था और रोमन एडिशन, उन तीनों एडिशन को मिलाते हुए हम लोगों ने ऑथेंटिक देवनागरी एडिशन किया। और जब ये देवनागरी एडिशन करे तो उनके पास तो एक बना बनाया मिला, तो हमारे एडिशन को भी लेके इन लोगों ने भी देवनागरी एडिशन किया। तो ये हमारे माने Nava Nalanda Mahavihara की एक सबसे स्पेशल माने कंट्रीब्यूशन होगा पाली जगत को, बुद्ध जगत को, बुद्ध साहित्य को रिच करने में।
प्रकाशित है।
और हमारे पास कुछ मैन्युस्क्रिप्ट भी है, वो भी हम आपको दिखाना चाहेंगे ताकि इस लाइब्रेरी के स्क्रिप्ट सेक्शन है, लगभग तीन चार सौ चार सौ के लगभग मैन्युस्क्रिप्ट्स हमारे पास हैं।
बिल्कुल।
और सबसे इम्पॉर्टेंट मैन्युस्क्रिप्ट है जिसके चलते इसको पूरा लॉक एंड की रखा हुआ है, वो ये है आर्य अष्टसहस्रिका प्रज्ञा पारमिता सूत्र। और इस, ये प्रिंटेड फॉर्म में भी अवेलेबल है, लेकिन ये मैन्युस्क्रिप्ट है, ओरिजिनल मैन्युस्क्रिप्ट मतलब जो हैंड रिटन है और काफ़ी पुरानी है।
मूल
कितना पुराना, चूँकि 1951 से ये हमारे पास है और जितने मैन्युस्क्रिप्ट हैं इसका कलेक्शन हमारे फाउंडर डायरेक्टर भिक्षु जगदीश कश्यप ने ही किया। चूँकि वो तो भिक्षु थे, किसी ने दान में दे दिया उसको लाए, वो उन्होंने इस महाविहार की लाइब्रेरी को दे दिया, सौंप दिया।
सौंप दिया।
और दिक्कत है कि बुक जो होता है, बुक का सारा डिटेल जो है वो टाइटल पेज और बैक ऑफ टाइटल पेज पे होता है। बुक किसने लिखा, क्या टाइटल है, कब प्रिंट हुआ, कहाँ से प्रिंट हुआ, किसका कॉपीराइट है, ये सारा बुक माने बुक जो होता है उसके नेक्स्ट पेज पे टाइटल पेज और बैक ऑफ टाइटल पेज होता है। मैन्युस्क्रिप्ट्स में जो होता है सारा डिटेल जो होता है वो लास्ट पेज पे होता है, मैन्युस्क्रिप्ट के लास्ट पेज पे होता है, जिसको कोलोफोन कहते हैं। वहाँ पे होता है कि इस मैन्युस्क्रिप्ट को किसने हाथ से लिखा, किसने कॉपी किया, कब कॉपी किया। तो चूंकि हमारे मैन्युस्क्रिप्ट में नीचे का इसका पेज मिसिंग है, इसलिए सारी जानकारी हम देने में असमर्थ है। लेकिन 51 से हमारे पास है और हैंड रिटन मैन्युस्क्रिप्ट्स है। और इसकी विशेषता क्या है वो मैं बताऊंगा। अष्टसहस्रिका प्रज्ञा पारमिता जो है ये महायान बुद्धिस्ट महायान लिटरेचर की किताब है, संस्कृत टेक्स्ट है। उस संस्कृत टेक्स्ट का ये तिब्बतन वर्जन है, तिब्बतन, ये तिब्बती स्क्रिप्ट में है।
तिब्बतन।
मा, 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 लंबाई चौड़ाई तो it hardly में मैन मैटर करता है कि टाइटल जो है वो इस बुक का अष्टसहस्रिका प्रज्ञा पारमिता जो है वो गोल्ड से लिखा हुआ है।
इसकी लंबाई चौड़ाई थोड़ा बोलना।
ये गोल्ड मैन्युस्क्रिप्ट है, इसलिए इतना इसकी माने इम्पोर्टेंस है, वैल्यू है। हाथ से गोल्ड के द्वारा लिखा गया है। टाइटल पेज पे ये बुद्ध का लाइफ का पेंटिंग भी है, माने टिबेटन पेंटिंग हो गया। और ये ओरिजिनल जो टाइटल हो गया वो गोल्ड से लिखा हुआ, और मेन टेक्स्ट जो है इसका, मेन टेक्स्ट जो है वो एक लाइन गोल्ड है, एक लाइन सिल्वर है, गोल्ड सिल्वर गोल्ड है।
जी,
मतलब आज जो हम लोग किताब सिल्वर हो गया, फिर गोल्ड, हाँ मैंने मैं एज ए लाइब्रेरियन मैं इसको एक्सप्लेन करता हूँ as a just to suit the eye sight कि आज हम बोल्ड लेटर्स, इटैलिक्स लेटर्स करके हम अपने कहीं लिखते हैं, लेकिन उस समय जिस समय हाथ से लिखा जाता था उस समय उन्होंने गोल्डन इंक को यूज किया, सिल्वर इंक को यूज किया, ताकि जस्ट पढ़ने में सुविधा हो।
जैसे ये एक लाइन गोल्ड हो गया और ये सिल्वर, ये
और ये इसका ऑब्जेक्ट जो है, किस ऑब्जेक्ट पे लिखा है, तो ये ब्लैक पोर्शन जो है वही है जो शायद लेदर है, लेदर पे लिखा हुआ है, और इसको प्रिजर्वेशन पॉइंट ऑफ व्यू से मैं हम लोगों ने ये लेमिनेट कर रखा है, हाँ, ताकि इस पे पानी उनी का प्रभाव ना पड़े।
लेमिनेट मढ़वाने का काम किया ना पड़े।
तो और इसी के चूंकि लगभग चार पाँच सौ
ये अपने आप में सर महाविद्या महाविहार के लिए धरोहर है।
धर ये धरोहर है, चूंकि शायद इसका दूसरा एडिशन कहीं पे अवेलेबल नहीं होगा।
नहीं,
और 51 से हमारे पास है, कहा जाता है कि चार पाँच सौ साल पुराना है, चाहे कि फिर लगभग फिफ्टींथ सेंचुरी का इसको बताया जाता है। मतलब ऑथेंटिसिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से तो कार्बन डेटिंग प्रोसेस से ही पता चलेगा, लेकिन चूंकि ये इतना बहुमूल्य है कि इसको कार्बन डेटिंग के लिए हम बाहर भेजने का दुस्साहस नहीं कर सकते हैं, तो इंटरनेट के द्वारा मैंने डेट असर्टेन करने की कोशिश की थी, तो शायद फिफ्टींथ सेंचुरी का ये पंद्रहवीं शताब्दी का है, तो चार पाँच सौ साल पुराना ये मैन्युस्क्रिप्ट है।
पंद्रहवीं शताब्दी।
अष्टसहस्रिका प्रज्ञा पारमिता मतलब आठ हजार श्लोकों का संग्रह related to perfection of wisdom, पैया प्रज्ञा पारमिता परफेक्शन ऑफ विजडम। जैसा कि आपको पता होगा बुद्धिस्ट फिलोसफी जो है वो पूरी तरह तीन भागों में बटा हुआ है, सील, समाधि और प्रज्ञा। तो ये सिर्फ प्रज्ञा पोर्शन है, ये प्रज्ञा पर इसमें नहीं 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 है, ये किताब उससे रिलेटेड, सारे किताब को तो एक साथ नहीं, ये अष्टसहस्रिका प्रज्ञा पारमिता जो है वो आठ हजार माने बुद्ध ने विजडम के बारे में, प्रज्ञा के बारे में क्या कहा, इन सारी बातों का संग्रह आठ हजार श्लोकों में किया गया और उसको इस किताब के रूप में रखा गया।
ये प्रज्ञा पोर्शन है, दो पोर्शन और है उसका कोई जानकारी नहीं। जी जी जी,
ये प्रिंटेड फॉर्म में भी अवेलेबल है, हिंदी इंग्लिश ट्रांसलेशन सारा अवेलेबल हो वहाँ करें। ये हैंड रिटर्न गोल्डन मैन्युस्क्रिप्ट, ठीक है,
मूल रूप सर, सच में बहुत बड़ा ये धरोहर है आपके लिए।
धरोहर है। जी जी,
ये इस तरीके से
ये महायान लिटरेचर की का स्क्रिप्चर हो गया। बुद्धिज्म जो है वो दो भागों में बटा आगे चल के कालक्रम में, हीनयान और महायान। हीनयान हम नहीं कहलाता है, हीनयान को हम थेरवाद बुद्धिज्म कहते हैं। थेरवाद बुद्धिज्म की भाषा पाली थी और महायान बुद्धिज्म की भाषा संस्कृत है।
संस्कृत।
तो ये संस्कृत का तिब्बतन वर्जन हो गया। और बुद्ध के, बुद्ध फिलोसफी के सिर्फ प्रज्ञा पार्ट को ये
दर्शाता
एक्सप्लेन करता है।
जी।
और दूसरा जो ये थेरवाद बुद्धिज्म का हम बताया, जैसा कि हमने आपको बताया कि थे, इसको हटा दीजिए, थेरवाद बुद्धिज्म का विशुद्धि मार्ग ये पाली टेक्स्ट है।
जी, विशुद्धि में
तो और ये पूरे बुद्ध वचन को संक्षेप में बताने का ये बहुत इंपॉर्टेंट स्क्रिप्चर है विशुद्धि मग, जिसको पाथ ऑफ प्यूरिफिकेशन कहा जाता है। और इसमें तीनों पार्ट को एक्सप्लेन किया गया है, सील, समाधि, प्रज्ञा। बुद्ध ने सील से रिलेटेड, मॉरलिटी, समाधि से रिलेटेड, मेडिटेशन और प्रज्ञा से रिलेटेड विजडम, जो भी अपनी शिक्षाएं दी, उन शिक्षाओं को, उनके दर्शन को इस बुक में विशुद्धि मग जो बुद्ध घोष के द्वारा लिखा गया, कहा जाता है बुद्ध घोष बुद्ध वचन को, त्रिपिटक को एक्सप्लेन करने में उसके पर जो कमेंट्री, सारी कमेंट्री उनके द्वारा लिखी हुई है। तो बुद्ध वचन को अच्छे ढंग से समझने वाले टीकाकार बुद्ध घोष माने जाते हैं और उन्होंने सारे टीकाओं के मूल को, एक जगह संक्षेप में जिस बुक के द्वारा दिया उस बुक को विशुद्धि मग कहते हैं, जिसका अंग्रेजी ट्रांसलेशन पाथ ऑफ प्यूरिफिकेशन के नाम से निकला है और हिंदी में उसको विशुद्धि मग कहते हैं।
विशुद्धि मग, विशुद्धि मग का नाम दिया,
तो उसका ये बुक किताब भी हम लोग के यहाँ टेक्स्ट में पढ़ाई होती है, प्रिंटेड फॉर्म में अवेलेबल है, लेकिन इसका, इसकी विशेषता ये है कि ये मूल हैंड रिटन मैन्युस्क्रिप्ट हमारे पास 1951 से है।
उपलब्ध
इसके बारे में भी वही है कि ये कितनी पुरानी हम नहीं कह सकते हैं, 51 से हमारे पास है, हम लोग प्रिजर्व करके रखे हुए हैं, लेकिन ये भी शायद 15वीं 16वीं शताब्दी का होगा, तो 300-400 साल पुराना ज़्यादा हाँ एक्चुअल नहीं कहा जा सकता है।
हो, ये अनुमान लगाया जा सकता है।
और ये जैसा कि मैंने बताया कि वो महायान लिटरेचर का संस्कृत था, उसका वो टिबेटन वर्सन था, सिर्फ प्रज्ञा पाठ था, ये सील समाधि प्रज्ञा तीनों पार्ट है और पाली टेक्स्ट है।
जी।
ये पाली का सिंहलीज एडिशन है, सिंहलीज वो संस्कृत का टिबेटन एडिशन था, ये महायान लिटरेचर का संस्कृत का टिबेटन एडिशन था, ये थेरवाद बुद्धिज्म का पाली टेक्स्ट का सिंहलीज एडिशन है, श्रीलंकन वर्सन, ठीक है।
पाली का सिंहली
उस, उसका जो ऑब्जेक्ट था वो लेदर था, इसका ऑब्जेक्ट जो है वो सिंपल ताड़पत्र है। मैन्युस्क्रिप्ट कहने का मतलब सिंपल,
ताड़पत्र पे,
ये ताड़पत्र है सर।
हाँ, ये ताड़पत्र पर पाम लीफ पे, चूंकि साउथ में सिंहली मोस्ट प्रोबेबली हो सकता है सिंहल में ही इसका लिप्यांतर किया गया हो, फिर वही बात है किसने किया वो लास्ट लास्ट पेज पे होगा, वो पेज नहीं है इसलिए हम नहीं कह सकते हैं किसने किया।
अद्भुत अद्भुत सर,
जो और दूसरी बात है उस समय लोग नाम के लिए इतना लालायित भी नहीं रहते थे, इसलिए वो लोग लिखते भी नहीं होंगे हाँ हमने कॉपी की, इसलिए किसने लिखा, किसने हैंड हाथ से लिखा, कब लिखा, ये जान नहीं उपलब्ध नहीं है, ठीक है।
इसकी कोई जानकारी अभी उपलब्ध नहीं।
लेकिन ये original Pali text translated into Sinhalese, Sri Lankan version का है।
Singh
ये दूसरा इंपॉर्टेंट मैन्युस्क्रिप्ट हो गया। तीसरा मैन्युस्क्रिप्ट हम
क्यों
इसको पहले ले लीजिए, हाँ जी। ये जो है कंबोडियन स्क्रिप्ट में है और इसका ऑब्जेक्ट जो है वो बनाना स्टेम, केला का थम जो होता है उसको रिफाइन करके उस पर लिखा हुआ है।
के
देखने में लग रहा है ये भी ताड़पत्र की तरह, लेकिन ये ताड़पत्र नहीं है, ये केले के छाल पे उसको रिफाइन करके सुखा के उस पर लिखा हुआ है तीन तीन, और कंबोडियन कम, Cambodian script, Cambodian script में है।
केले के छाल पर, और ये किस भाषा में लिखा हुआ? Cambodian.
कहा जाता है कि ये कम्मा वाचा मतलब कह सकते हैं मोरालिटी से हम बोले सी जो भी बुद्ध का चीज होगा कहीं ना कहीं वो सील समाधि या प्रज्ञा पाठ को टच करेगा। तो वो जो था तीनों सील, सील समाधि प्रज्ञा को कर रहा था, वो सिर्फ प्रज्ञा को कर रहा था। ये कम्मा वाचा मतलब सील पक्ष को, हमारा आचरण कैसा होना चाहिए, हमको क्या काम करना चाहिए उसको। चूंकि टिबेटन में लिखा ये कंबोडियन में लिखा हुआ है, तो हम लोग समझने में सक्षम नहीं है।
कंबोडियन में लिखा हुआ।
लेकिन
सर कभी आपने इन सब का अनुवाद करवाने का नहीं, जो मूल है, मूल का अनुवाद करवाने का कभी नहीं सोचा?
नहीं तो मैं, मैंने बताया ना कि जिससे जो ओरिजिनल टेक्स्ट तो है तो वहाँ पे उसका ट्रांसलेशन तो अवेलेबल है।
नहीं सर प्राइवेट। अच्छा अच्छा।
सील समाधि प्रज्ञा पार्ट जो है ओरिजिनल मैन्युस्क्रिप्ट ओरिजिनल सब कहाँ से आया?
जी जी।
त्रिपिटक से आया। तो त्रिपिटक तो देवनागरी एडिशन में और रोमन एडिशन में है है और उसका ट्रांसलेशन पीटीएस ने उसका ट्रांसलेशन भी दिया हुआ है, कमेंट्री भी है, ट्रांसलेशन भी है, उस पर काम होते रहते हैं।
अच्छा, वो हमने वहां पर देखा। जी जी। बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ, लेकिन ये ओरिजिनल मैन्युस्क्रिप्ट पे भी शोध कार्य हो सकता है, लेकिन उसके लिए हम लोग ओरिजिनल मैन्युस्क्रिप्ट को तो स्पेयर नहीं कर सकते हैं, नहीं दे सकते हैं, तो ये तो खराब हो जाएगा।
बिल्कुल।
हाँ, शोध कार्य तब संभव होगा जब इसका हम डिजिटल वर्जन तैयार कर लें और डिजिटल कॉपी जो है रिसर्चर उनको अवेलेबल दें और वो उस पर अपना रिसर्च करें।
आप सोच के देखिए, ये केले के छाल पर लिखा हुआ है।
शोध पाम लीफ पे है, लेमिनेट कर रखा है, ये पाली ग्रामर बताया जा रहा है तो कि कंबोडियन स्क्रिप्ट में, लेकिन इसको लिखने की बात, ये जो है लिखा हुआ है, इसका इंक जो यूज़ किया है वो लाख है, लाह जिसकी चूड़ियाँ बनती है या जो पोस्ट ऑफिस में सील जिससे किया जाता है, लाह से लिखा हुआ है।
हाँ हाँ हाँ। से लिखा अद,
है पाम लीफ, पाम लीफ पे लाह से लिखा गया, मैंने स्याही की तरह लाह को यूज किया गया, लैक।
अद्भुत। बिल्कुल सर, बिल्कुल। अच्छा सर, इन, इनको बचाने के लिए आप लोग क्या यूज करते हैं?
ये हम लोग लाइब्रेरी में जो है इंडिजीनियस मेथड यूज़ करते हैं, मतलब केमिकल को यूज़ नहीं करना ताकि मैन्युस्क्रिप्ट ख़राब ना हो जाए। कभी कभी थोड़ी देर के लिए हम लोग धूप दिखा देते हैं और हल्दी वाटर में कपड़े को डुबो के सुखो के उसमें रैप करके मैन्युस्क्रिप्ट्स को रखते हैं। यहीं पे आप जैसे ओरिजिनल त्रिपिटक जो है तो पाली में है, लेकिन लगभग जितने बुद्धिस्ट कंट्री हैं सभी भाषाओं में उसका अनुवाद हुआ या उसकी कॉपियाँ हैं।
अनुवाद है।
अभी हमारे इस मैन्युस्क्रिप्ट रूम में लगभग चाइनीज़ मैन्युस्क्रिप्ट के तीन चार एडिशन अवेलेबल है, आप देख सकते हैं। ये एक तो टिबेटन मैन्युस्क्रिप्ट होगा, टिबेटन में ओरिजिनल टेक्स्ट को कैंजूर कहते हैं और कमेंट्री जो उस पर लिखे गए उसको तेंजूर कहते हैं। तो ये टिबेटन में, तो एक मैंने त्रिपिटक जो ओरिजिनल पाली में है उसका एक एडिशन तो हो गया टिबेटन एडिशन। तो टिबेटन एडिशन ये है जो रैप करके रखा हुआ है पीले कपड़े में, हाँ, जस्ट बचाव के लिए। दूसरा चाइनीज त्रिपिटक जो है वो यहाँ पे अभी चार पांच एडिशन होगा। एक एडिशन ये है जो रैप करके रखा हुआ है, दूसरा एडिशन ये है, तीसरा एडिशन अभी हम आपको दिखाएंगे ये बॉक्स में है, चौथा एडिशन वो बुक फॉर्म में है, पांचवा एडिशन वो भी है और छठा एडिशन ये। तो लगभग छः त्रिपिटक, छः डिफरेंट एडिशंस जो हैं चाइनीज एडिशन त्रिपिटक का यहाँ अवेलेबल है। और उसकी क्या विशेषता है मैं आपको अभी बताऊंगा।
जी बिल्कुल।
हाँ, तो ये तो हमारे यहाँ जो मैनुस्क्रिप्ट है, जैसा कि मैंने पहले बताया कि रख रखाव के लिए तो हम लोगों ने इंडिजिनस मेथड को यूज किया है इसको रख संरक्षण के लिए, लेकिन इसके साथ साथ Nava Nalanda Mahavihara जो अब तक संस्कृति मंत्रालय के अंदर मैनुस्क्रिप्ट रिसोर्स सेंटर के रूप में काम करता था, अब इसको अपग्रेड करके मैनुस्क्रिप्ट कंजर्वेशन सेंटर के रूप में भी काम करने का अनुमति मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के द्वारा, संस्कृति मंत्रालय के द्वारा दे दी गई है।
संरक्षण दे दी।
तो जो हम अपने मैनुस्क्रिप्ट को, चाहे अगल बगल में जो भी मैनुस्क्रिप्ट हैं, उनको संर-, उनके संरक्षण के लिए हम अपने लैब में ले सकते हैं। हम लोगों ने लैब एस्टेब्लिश कर रखा है, धीरे धीरे उसको इनरिच कर रहे हैं, ताकि अभी हम अपने मैनुस्क्रिप्ट को ही उसमें देख के, के साफ सुथरा अभी तो सफाई कर रहे हैं। अगर कोई मैनुस्क्रिप्ट नष्ट होता हुआ पाया जाता है तो उसको सन, उसके संरक्षण की भी व्यवस्था उस लैब, लैब में की जा रही है। उस तो इस तरह से मैंने हम अपने मैनुस्क्रिप्ट को भी संरक्षित कर सकते हैं और दूसरे लोग जो इनके पास मैनुस्क्रिप्ट है और वो अपने मैनुस्क्रिप्ट को संरक्षित करना चाहते हैं तो वो हमारे लैब की सहायता ले सकते हैं। और ये उसी तरह चाइनीज एडिशन के त्रिपिटक की एक दूसरी है। सबसे पहले जब प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी आ गई तो पूरे त्रिपिटक को लगभग ये एक एडिशन है, कई चा-, मैंने बताया कई चाइनीज एडिशन, उसमें से एक एडिशन ये है जो लगभग 500 बॉक्स में है। ये यूनिक है, मैंने शायद हर जगह ये संभव नहीं है। और ये भी ये चाइनीज गवर्नमेंट के द्वारा हम लोग को दी गई है एक एडिशन 500 बॉक्स में, और एक बॉक्स में 10 वॉल्यूम्स हैं। और इसकी विशेषता ये है कि ये सिंगल पेज को यूज करते हैं।
अच्छा।
और जिस तरह टिबेटन में टिबेटन पेंटिंग था शुरू में और उसमें लिखा हुआ था, यहाँ चाइनीज पेंटिंग है बुद्धा के लाइफ से रिलेटेड, और उसके बाद ओरिजिनल त्रिपिटक का टेक्स्ट है।
और ये पूरा एक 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 बॉक्स में
और ये पूरा एक पेज, ऑल दो ऑल दो पेज का ज्वाइंट है, बट लेकिन पेज ज्वाइंट क्या कर, लेकिन सिंगल पेज यूज कर रैप करते जाते हैं, आगे पढ़ते जाते हैं। और ये ओनली बिकॉज ऑफ दिस कि चाइनीज भाषा जो है, हम हिंदी भाषा लेफ्ट टू राइट लिखते हैं, अंग्रेजी भाषा लेफ्ट टू राइट लिखते हैं, उर्दू भाषा राइट टू लेफ्ट लिखते हैं, लेकिन चाइनीज भाषा, जापानीज भाषा हम लोग टॉप टू बॉटम लिखते हैं। इसीलिए ये मेथडोलॉजी अप्लाई की गई चाइना के द्वारा कि सिंगल पेज यूज किया और एक लिखते गए और पढ़ते गए, रैप करके रखते गए।
रखते गए।
और इस तरह ये लगभग 500 बॉक्स में है, एक बॉक्स में 10 वॉल्यूम्स है, मतलब लगभग 5000 वॉल्यूम्स की ये एडिशन है त्रिपिटक का। माने one Chinese edition of the Buddhist Tripitaka consists of around 5000 volumes.
फाइव थाउजेंड।
तो एक दूसरा चाइनीज एडिशन के त्रिपिटक से हम आपका परिचय कराना चाहेंगे। ये एडिशन भी जो है लगभग 2000 वॉल्यूम्स में है और इसके कागज़ पे की विशेषता ये है कि ये काफ़ी लाइट वेटेड है। अब देख, आप देख सकते हैं कि 10 वॉल्यूम्स जो है वो एक साथ बांधा हुआ है, लेकिन इसका वेट जो है बिल्कुल नगण्य है और वो भी प्रिजर्वेशन के लकड़ी के जो है बोर्ड के साथ है।
सच में बिल्कुल बहुत हल्का है ये।
तब आप देख
अगर हम लोग देखें हमें लगता है कि ये सिर्फ लकड़ी का ही वेट होगा इसमें, पचास ग्राम के करीब।
वेट है, हाँ। तो, तो ये एक चाइनीज़ त्रिपिटक है।
ये इनकी खासियत होती है ये।
हाँ, वहाँ चूँकि चाइना के पेपर के बारे में बताया था कि सबसे प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी तो वहीं पे डेवलप की, तो सबसे पहले पहले हैंड रिटर्न जो है उसको पहले ब्लॉक प्रिंटिंग शुरू हुआ, उसके बाद फिर अभी तो प्रेस की प्रिंटिंग आ गई है।
हाँ, उन, उन्होंने शुरू किया था। जी जी।
लेकिन तो ये कुछ इम्पोर्टेंट मैन्युस्क्रिप्ट्स हमारे पास हैं जो हमारे यूजर्स आके, तो जैसा इस तरह हमने संक्षेप में आप सबों को अपने लाइब्रेरी के बारे में एक्सप्लेन किया।
जी जी।
और हमारे लाइब्रेरी में स्टाफ मेंबर्स की कमी है, इस कमी के होते हुए जो कुछ स्टाफ मेंबर्स हैं, तीन चार स्टाफ मेंबर्स हैं, उनमें से एक अभी यहाँ अवेलेबल है जिनके साथ मैंने आपको अपने मैन्युस्क्रिप्ट को दिखाया। तो ये सारे लोग काफ़ी हार्ड वर्किंग हैं और ये यहाँ के मैन्युस्क्रिप्ट्स को, बुक्स को साफ़ सुथरा रखते हुए रीडर्स को सर्विस देते हैं और महाविहार को आगे बढ़ाने में अपना सहयोग देते हैं, जो हम लोग अपने प्रेजेंट वाइस चांसलर हमारे प्रोफेसर वैद्यनाथ लाभ जी हैं, उनके दिशा निर्देशन पे उत्तरोत्तर आगे बढ़ने के लिए, महाविहार को आगे बढ़ाने के लिए हम लोग सब लोग उनके साथ हैं और उनके निर्देशन में काम करते हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद सर, आपने बहुत बखूबी से हमें सारी चीज़ों को समझाया, बताया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद, धन्यवाद आपको भी।